आउडिबल पेश करते हैं सरस्वती चंद्र लेखक गोवर्धन राम माधव राम तिरपाथी तारिक एहमद की आवाज में साउंड डिजाइन तारिक एहमद क्रियेटिड बाई डेली डोज उदर विद्या चतुर के घर में कुमु सुन्द्रिया बच्पन को छोड़कर बड़ी हो रही थी वो धीमे धीमे नौजवानी की रापे गदम रख रही थी बच्पन से मापिता के मौसे सरस्वती चंद्र का जिक्र सुनते सुनते वो कितना कुछ तो जान चुकी थी एक दिन उसका मन हुआ कि वो पिता की कमरे में जाकर वो खत पढ़ ले जो सरस्वती चंद्र ने विद्या चतुर को लिखा था आखिर उन खतों को पढ़ने में क्या बुराई है इन्हें उसके होने वाले पती ने लिखा है यही सोच कर उसने पिता की कमरे से वो पत्र ढूंड लिया और जिजगते हुए अपनी खुबसूरत उंगलियों से खत खोल कर पढ़ने लगी सरस्वती चंद्र के मोती जैसे शब्ट उसकी भाशा और लिखावट पर वो मोहित हो गई सोचने लगी क्या ऐसा पत्र कभी मेरे लिए भी आएगा अपने इसी सवाल को कुमुद ने एक पत्र में लिखा सबसे उपर लिखा मेरे चंद्र और आखिर में लिखा आपकी कुमुद आउडिबल पेश करते हैं सरस्वती चंद्र लेखक, गोवर्धन राम, माधव राम तिरपाथी तारिक एहमद की आवाज में साउंड डिजाइन तारिक एहमद क्रिएट बाई डेली डोज क्रिएट झाल